आज मैं आपको बता हूँ कि आप लोग अपने खुद के डेटा पे चार्ट GPT को कैसे ट्रेन कर सकते हो आपके जो वेबसाइट का डेटा है, आपका नॉलेज बेस है, सपोर्ट लिए जो आपका डेटा है, जो भी डॉक्यूमेंट्स है, पीडियेस है या कुछ भी डेटा है, जो भी आपको जिस पर भी ट्रेन करना है, खुद का चार्ट GPT बनाना है, उस डेटा के उपर, वो कैसे बनाना है, वो आज मैं आपको बता हूँ हाई गाईस, मेरा नाम है प्रिश अडवानी, यहाँ पर मैं डेजिटल टूल्स के रिवीउस करता रहता हूँ, आज मैं यहाँ बात करना वाला हूँ रिट्यून के बारे में, जिसके तुरू आप लोग यहाँ पर अपना कस्तम चार्ट बॉर्ट बना सकते हो, चार्ट GPT जैसा, जिसको आप लोग अपने डेटा के उपर यहाँ पर ट्रेन कर सकते हो, तो रिट्यून अभी रिसेंटली वापस आप सुमों पर आया है, for a limited period of time, शायद से सिफ next 3 days के रहेगा, तो next 3 days के रहेगा, तो next 3 days के रहेगा, और मुझे लगा कि काफी अच्छे डील हो सकती है, तो मैंने सोचा, मैं इसके लिए क्विकली यहाँ पर एक वीडियो बना दूँ, पहले यहाँ पर मैं आपको अपना end product बता देता हूँ, कैसा वो जैसे यहाँ पर यह रहा मेरा बॉट, इसको मैंने अपने website के data के ओपर train किया है, आप लोग जाके देख सकते हो, contact us page पर आपको email जाएगा, यहाँ पर मैं आपसे पूछूँगा, tell me best web hosting in budget, question mark, and based on my data, based on my blog data, यह मुझे यहाँ पर देदेगा, कि budget, tight budget के लिए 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 इसके basis पर यहाँ पर answer दे रहा है, तो अगर आपको इस तरह का chatbot बनाना है, तो आपको retune से आप लोग बना सकते हो, now let's go to retune, यह रहा retune, सबसे पहले हम लोग इसकी pricing के बार में बात कर लेते हैं, मैं अभी यहाँ पर इसके tier 1 plan पर हूँ, जो की $59 का है, for lifetime, यहाँ पर सि 10 chatbots भी मुझे मिल जाएंगे, मतलब मैं 10 websites पर ऐसे chatbots को डाल सकता हूँ, अब इसको use कैसे करना है, सबसे पहले आपर चले आपको chatbots के ओपर, create chat, you can have a demo chatbot, यह हमारा बन गया है, इसके बाद आपर आपको base prompt डालना है, कि उसको किस तरीके से आपको add करना रहेगा, पहल Google document का भी support नहीं है, future में आने वाला है, text यहाँ पर simply text जो भी हो, आप लोग यहाँ पर अपना paste कर सकते हो, and if you have any question answers वो भी आपर आप लोग डाल सकते हो, और website की URL से you can submit that, main drawback इसका यह है, कि अब जुता कि यहाँ पर XML sitemap से अपरूव नहीं कर रहा है, so that's a big drawback, लेकिन HTML क आप नहीं डाल सकते है, unfortunately, यहाँ पर 3-4 articles लिखेते हैं मैंने, तो सिफ मैंने वही डाल दिया है, और यहाँ पर इसको embed कर रहा है, उसके बाद यहाँ पर इसने सारे URLs को ले लिया है, you can click on start and then, वो जो भी यह data है, उसको read करके train करना अपने आपको शुरू कर देगा, यह च कि इसको किस तरीके से act करना है, तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा, act as a travel assistant and help people make a better decision, better travel decision, ठीक है, अब यहाँ पर मैं generate पर क्लिक कर दूँगा, अब इस generate पर क्लिक करने बाद यहाँ पर मेरे लिए पूरा prompt लिख देगा, कि कौन सारे travel किस तरह से यहाँ पर यहाँ पर इसन restrictions यहाँ पर हम लोग दे सकते हैं उसको कि कुछ information दो, short में दो, contact में दो, और मुझे personally restrictions पसंद नी है, if you want to have that, you can have this, एक negative prompt की तरह काम करें, कि यह सारी चीज़ आपको नहीं देनी है, but मुझे यह इस case में पसंद नी है, तो मैं यहाँ आपर सब remove कर देता हूँ, you can have that if you want to, तो यहाँ पर मेरा chatbot पूरी तरीक इसे train हो चुका है, based on the data, जो भी मैंने यहाँ पर इसको feed किया है, तो इस data के उपर मैं यहाँ पर उससे question पूछ सकता हूँ, जैसे कि, how to plan a budget trip, तो I'll go to conversation, यहाँ पर आपर इसको use करके देख सकते हो, demo में यहाँ पर आपर पूछ सकते हो how to plan a budget trip, तो यह मुझे based on जो मैंने यह content लिखा है, उसके basis पर यहाँ पर यह answer देगा, let's wait, planning a budget trip, take a set budget, research destination and blah blah blah, तो यह है and then यहाँ पर उसने मुझे link पर देदेगा, अगर आपको और देखना है, so you can just go here, that's really good, तो इस तरीके से यहाँ पर यह पूरा चलेगा, you can ask the follow-up questions as well, you can click on new thread and then, जो भी आपको questions है, you can ask it here, we'll go back to training, training मेने आपको बता दिया है, सब यहाँ आप से आपको सारी चीज़े upload कर सकते हो, website डाल सकते हो, HTML डाल सकते हो, then capture if you want to capture leads also, you can ask for name, name of the customer, could you please share your name, so जैसी है यहाँ पर आपका चाट शुरू होगा, सबसे पहले वो name collect कर लेग यहाँ चुका है name of the customer, तो if we go to conversation, I'll click, could you please share your name, वो सीधे हैं आपर मुझसे नाम पूछेगा सबसे पहले, जैसी चाट बोट यहाँ पर open होगा, मैं डाल नहूँआ कर पेश, and then उसके बाद हमारे यहाँ पर conversation start हो जाएगी, जो कि मुझे question पूछना है, I can ask the question here, अब यहाँ पर embedding का भी option है, embedding basically वो ही है, जैसे कि किसी भी चीज़ को आपको train करना है, तो basically training data ही रहेगा, you can embed it, and then बाद में आप लोग चाहो तो उसको link कर सकते हो, पहले यहाँ पर linking का option था, जैसे चाट बोट में जैसे हम लोग जाएंगे, तो पहले जो train का option है, वो यहाँ पर नही करने, जो इसमें एक खास बात है, वो ही है, कि आपको इसको WhatsApp पर भी उसका सकते हो, तो आपने एक बार अपना AI chatboard बना दिया, you can integrate it easily with WhatsApp, and उसके लिए, यहाँ पर पूरा इनोने टुटोरियल दिया है, you can click on learn how, किस तरीके से आप लोगो को WhatsApp पे सको connect करना पड़ेगा, my apps, औ यहाँ पर आपको दिखा देगा कि किस तरीके से connect होगा with WhatsApp, then coming on to settings, यहाँ पर आपको अपनी API key को enter करना पड़ेगा, जी यहाँ यहाँ पर आपको free में नहीं देगा यह output, आपको पहले software purchase करना पड़ेगा, then आपको अपनी यहाँ पर open API key की उसको डालना पड़ेगा, जैस go to settings, settings में models में 3.5, काफी कम पैसो में आपका काम हो जाएगा, if you use this model, और यहाँ पर basic settings आजाएगी, क्या नाम देना है, आपको आपके chatbot कैसा लिखना चाहिए, branding अगर आपको अटानी है, तो again आपको tier 3 पे जाना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इनकी branding को नहीं अटा आपको आपको यहाँ पर काफी कर देना है, जो आपको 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 इसका प्लगीन का यूज कर सकते हों, जैसे कि मैंने एक plugin है, गोड़ कोड करके मैंने उसका यूज किया है, और यहाँवाली script को प्रेश कर दिया है, यह रहा मेरा blog, राइट-hand corner पर आपको इसका icon यह आइकन भी आपको चेंज कर सकते हो, मैं इस पर क्लिक करूँगा, यह जो पावर्ड बाइ रेट्यून है, यह आपको दिखेगा, अगर यह आपको उठाना है, तो आपको टीर 3 पर अप्डेट करना पड़ेगा, देन मेरा नाम क्या है, क्रिपेश, suggest me some bags, how can I help you today, suggest me some budget travel backp let's see, specific requirement, looking for a size, small size, तो यह मुझे अच्छा लगा कि यह मुझे से आप question भी पूछ रहा है, और यह रहा, यहाँ पर इसने मुझे URL नहीं दिया है, क्योंकि मैंने prompt में नहीं लिखा था कि मुझे URL भी दो, मैं आप अपना जो prompt है, उसको तोड़ा modify कर दूँगा, ताकि यह ज मैं उससे आपर prompt में जाके बोलूगा कि जब भी आप answer करो, तो URL भी दो मुझे particular articles का, so bottom line यह है, काफी अच्छा टूल है, AI को यूज करने का भी सही समय आ चुका है, आप लोग इसको support के लिए, अपने blog के लिए, काफी सारे इस पर, आप लोग PDF को लोड कर सकते हैं, documents को ल कर सकते हो, यहां फिर यहां से आप लोग leads भी capture कर सकते हो, और affiliate marketing भी कर सकते हो, you can give your own links here, based on your data, कि जो मेरा data है, जो मैंने links यूज करें, वो आप लोग यहां पर दो, ऐसा board को instruct कर सकते हो, तो possibilities यहां पर copy है, but इसका जो base variant भी है, कि simple सा prompt लिख के आप लोग अपनी website पर डाल and if you are interested, link will be in the description section below, for the product for the detailed review, दोन आपको description section, मिल जाएंगे, thank you so much for watching, I'll see you guys in the next one, bye